यहाँ पर जेसीबी डाल करके इसको नए से हमने शुरू कर दिया। प्लांट चाहिए, रूट स्टॉक इम्पोर्टेड चाहिए या अपना तैयार किया हुआ रूट स्टॉक चाहिए या आपको पौधे चाहिए तो आप नमस्कार साथियों, जय हिंद साथियों। मेरा नाम रतन सिंह है और आप मेरा देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Jai Kisanhp। साथियों, आज हम बगीचे को काट रहे हैं तो आपने ये देखा, शुरुआत थोड़ा सा क्या होता है, दुखद होती है। तो ये जो बगीचा लगाया था, मैं पहले बता दूँ, ये 1970 में मेरे दादाजी ने लगाया था। दादाजी दो भाई थे और फिर हमारी बुआ है, चाचा है, पापा जी, उन सबने इसको लगाया। तो क्या हुआ कि उसके बाद उन्होंने संभाला, पापा जी को दिया कि आप संभालो। तो उसके बाद मेरे पापा जी ने संभाला। मेरे दादाजी की उम्र आज, मेरे बड़े दादाजी जो हैं वो स्वर्गीय हो चुके हैं, तो मैं उनकी आत्मा के लिए शांति माँगता हूँ। और जो मेरे दादाजी, छोटे दादा हैं, दो भाई, तो दूसरे जो भाई थे वो आज लगभग पचानवे साल के हो गए, चौरानवे पचानवे साल के हो गए हैं और मेरे पापा जी भी तिहत्तर और चौहत्तर साल के हो गए हैं। तो उन्होंने ये बगीचा लगाया था। मेरे दादा ने लगाया मेरे पापा के लिए, पापा ने लगाया हमारे लिए, तो उन्होंने भी इससे फ्रूट निकाला और हम भी आज इस पर काम कर रहे हैं। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि ये पौधे जो हैं हम आज लगाते हैं तो लगभग 10 से 15 साल बाद ये इसकी क्रॉप आनी शुरू हो जाती है। सारा आप देख सकते हैं कितने बड़े-बड़े पेड़ हैं। तो ये बहुत ही बड़ा बगीचा था और बड़े पेड़ों का था। और ऐसा भी नहीं है कि इसमें फ्रूट कम आता है, इसमें बहुत अच्छा फ्रूट आता है। लगभग ये हमारा जो 2022 में इसमें 1000 क्रेट निकली थी और 22 में अच्छा निकला, फिर 23 में इसमें ना के बराबर निकला। इस साल भी इसमें लगभग 500 क्रेटें इसी में, इसी बगीचे में निकली। तो क्या होता है कि अब इसमें खर्चा ज़्यादा है और इनपुट कम आ रही है। तो दोस्तों हमने सोचा क्यों ना इसमें हम नया बगीचा लगाएँ। अब जो नया बगीचा लगा रहा हूँ तो मैं लगा रहा हूँ, वो मेरा बेटा तो लेगा लेगा उसका फ़ायदा, पर मैं उसका फ़ायदा डायरेक्ट मैं खुद लूँगा। क्यों? क्योंकि जो पौधे मैं लगाऊंगा वो ऐसे पौधे लगाऊंगा जो एक दो तीन साल में आपका फ्रूट देना शुरू करेंगे और इसी के लिए मैं आज इसको काटने जा रहा हूँ। तो ये शुरुआत मैंने कर दी है। और दोस्तों ऐसा भी नहीं है कि मैंने इसमें अच्छा करने की नहीं कोशिश की। मैंने इसमें बहुत अच्छा कोशिश की थी। जैसे ये आप देख सकते हैं, ये जापानी के पौधे लगाने की कोशिश की बीच में ये, और अच्छे चले हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये इस साल की ग्राफ्टिंग है। ये इस बार इस साल की ग्राफ्टिंग है इसमें। ये इन पौधों में इस साल की ग्राफ्टिंग है ये। ये देख लो, ये आमलोक लगाया था और उसके बाद मैंने इसको ग्राफ्ट किया था। तो ये ऐसा नहीं है कि ये चल नहीं रहा है, अच्छा चल रहा है। अगर समय लगेगा तो ये मुझे लग रहा है जापानी का एक अच्छा ऑर्चर्ड बनना था, पर मुझे जापानी एक अलग ब्लॉक में चाहिए। इसमें क्या है, इसमें सारा सेब मिक्स है, छोटा बड़ा बहुत सारे पेड़ मिक्स हैं। तो इसे मुझे थोड़ा सा मैनुअली तो मैं नहीं कर सकता, इसके लिए मुझे जेसीबी डालनी पड़ेगी, उससे मैं प्लान करूँगा। ये वीडियो मैं आपको बताता रहूँगा कि हम कैसे काम कर रहे हैं, इस बार कब जेसीबी डालेंगे, किस तरह प्लान बनाएंगे। तो इसमें हम प्लांट जो लगा रहे हैं, इसमें हम एम नाइन और ट्रिपल वन लगा रहा हूँ। खासकर मैं ऐसे प्लांट लगा रहा हूँ जो हमने खुद तैयार किए हुए हैं, उन प्लांटों को लगा रहा हूँ। और किसी भाई को अगर इम्पोर्टेड प्लांट चाहिए, रूट स्टॉक इम्पोर्टेड चाहिए, या अपना तैयार किया हुआ रूट स्टॉक चाहिए, या आपको पौधे, दोस्तों मुझे संपर्क कर सकते हैं। मैं इस वीडियो को आपने पूरा देखना अंत तक। और मेरे यूट्यूब पर जो नए मित्र हैं तो वो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस साल बहुत सारी सेब से संबंधित वीडियो मिलेगी। मैं मधुमक्खी पर भी काम करता हूँ, बहुत सारे भाई जानते हैं मुझे कि मैं मधुमक्खी पर भी काम कर रहा हूँ। मेरे पास मधुमक्खियाँ भी हैं, पर मेरी आजकल थोड़ा सा ना मिलने की वजह से मैं उस पर वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। पर नेक्स्ट टाइम आपको मधुमक्खी भी कुछ वीडियो मैं बनाता रहूँगा। पर सेब पर मैं आपको ज़्यादा फोकस दूंगा इस बार। सेब का जो बगीचा बना रहे हैं, इसमें हम जेसीबी डाल करके इसको पूरा खुदाई करके इसकी मिट्टी को चेंज कर देंगे हम। चेंज का मतलब नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की मिट्टी नीचे डाल देंगे। तो उसके ऊपर हम काम करेंगे और इससे एक बहुत अच्छा ऑर्चर्ड बनाऊंगा मैं। और इसमें हम 2000 प्लांट लगाएंगे। जी हाँ, बिल्कुल सुना आपने। इसमें जो सीडलिंग के लगभग 500 प्लांट हैं और अब इसे हम उखाड़ करके 2000 प्लांट लगाएंगे। जो प्लांट हमारे छोटे प्लांट थे, ऐसा भी नहीं है कि इसमें सभी बड़े थे। ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा पेड़ है। इसमें लगभग 20 पेटी निकलती है। 20 पेटी का माल है, बीस बीस से 25 क्रेटें निकलती थी इसमें। तो हम ज़्यादातर क्रेटों में भरते हैं। और जो ये सामने वाला पेड़ है, ये देखो, ये मेरे आ, ये मैंने लगाया, ये मुझे याद है, ये मैंने लगाया था। उससे पीछे वाले जो पेड़ हैं, बड़े पेड़, जो 25 साल पहले ये पापा जी ने लगाए थे। हर आदमी का यही होता कि मैं आज जो प्लांट लगा रहा हूँ तो मैं अपने बच्चों के लिए लगाऊँ, क्योंकि ये फ्रूट अब दे रहा है, ये पौधा आज फ्रूट दे रहा है। ये पीछे वाला पौधा जो है 25 साल का है, तो इसने आठ दस साल पहले ये फ्रूट देना शुरू कर दिया। तो मेरे दादा जो पापा जी हैं वो दुकानदारी करते हैं और आ, मेरे पापा जी आजकल जहाँ बैठते हैं वो एक छोटी सी दुकान बनाई हुई है। वो पोस्ट मास्टर थे, रिटायर होने के बाद उन्होंने दुकान का काम जो चलाया वो वहीं पर ही है। और मेरे दादाजी भी आजकल हमारे साथ यहाँ आए हुए हैं, वैसे बैठते हो लाहौल स्पीति में। तो दोस्तों उन्होंने बगीचा लगा और ये पूछने में मुझे बहुत समय लगा उन्हें मनाने में। दादाजी तो कहते हैं कि आपने करना है, आप जैसा करना करो।
और मेरे पापा जी को मनाने में मुझे समय लगा और जब आज उन्हें बताने में मुझे ये लगा कि देखो बगीचे में इतना खर्चा हो रहा है, इनकम कम आ रही है, खर्चा ज़्यादा हो रहा है। तो मैं ये पौध, पेड़ पौधों ने हमें बहुत पाला पोसा, हमारे पूरे परिवार को, पूरी फैमिली को बहुत उठाया है। मैं ये दुख भी हो रहा है कि इन्हें हम काट रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब आप किसी के सहारे चले तो इन्होंने हमें बहुत सपोर्ट किया इन पेड़ों ने। तो आज हमें इसलिए काटना पड़ा दोस्तों, हम नया बगीचा लगा रहे हैं। जहाँ हम 500 पेड़ हम काटेंगे, वहाँ हम 2000 पेड़ नए लगाएँगे। अब और दूसरा इसमें हमने जैसे जापानी के पेड़ हैं, ये ये हम उखाड़ करके दूसरी जगह शिफ्ट कर देंगे। तो ये हमने जो काटा आज, अब इसको क्या किया हमने, इसे मशीन से काटा है, मशीन से काटा और हम क्या करेंगे, जेसीबी आने तक इन लकड़ियों को हम उठा देंगे। पेड़ों को काट करके जेसीबी से हम, जब जेसीबी आएगी फिर इनको जेबी जेसीबी से इनको उखाड़ेंगे और इसको थोड़ा सा गहरा खोद करके इसकी जड़ें भी पूरी निकालेंगे और इसको ताकि इसकी मिट्टी चेंज हो जाए। इसमें बहुत सारे पेड़ हमारे जा चुके हैं, लगभग इस पर पंद्रह बीस पेड़ हमारे ऐसे हैं जो डेड हो चुके हैं, पूरे मर चुके हैं। और इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें बड़ा ही पेड़ जा रहा है, इसमें छोटे पेड़ भी जा रहे हैं, क्योंकि क्या होता है इसमें वाइट ग्रब है या कोई कीड़ा है, रूट रॉट की समस्या, वो क्या होता है एक पेड़ से दूसरे पेड़ को आती है। तो इसलिए हम इस मिट्टी को पूरा चेंज करेंगे और मैं पूरा ऑर्गेनिक करने की कोशिश करूँगा। इसके ट्राइकोडर्मा, सुडोमोनास वगैरह और ऑर्गेनिक खादों को मैं ज़्यादा इस्तेमाल करूँगा। और दोस्तों मेरी वीडियो को आप पूरा अंत तक देखना, क्योंकि मैं छोटा सा क्लिप और जोड़ूँगा जहां हमने एक जेसीबी डाल करके पिछले साल एक प्लांट लगाया है, 500 प्लांट। तो उसमें आपको जैसे इसमें जे हुक है, हुक है, कुछ भी बेंडिंग बेंडिंग सामान है, पौधे हैं, तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। और मेरा नंबर है चौरानवे एक सौ छियासी उनतालीस ज़ीरो दस। दोस्तों ये हमने 2024 में लगाया हुआ है फरवरी में, ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, और इसमें हमने जे हुक लगा करके वेंडिंग कर दी है। ये जे हुक है और बहुत ज़बरदस्त ये वेंडर है, वेंडिंग सिस्टम है ये। और इसकी वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाल दी थी। बहुत ही ज़बरदस्त आइटम है ये। देखो किस तरह बैंड करता, बहुत ही मज़ेदार काम है इसमें। और ज़्यादा इसमें देखो ना आप, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जैसे इसको हमने ये लगा दिया, इसको ये लगा दिया, और ये देखो ये ये लगा दिया और ये बैंड कर दिया, इस तरह करके। अब इनको भी हम अभी कुछ टाइम बाद बैंड कर देंगे, है नहीं। इसी तरह हम इसको, और किसी भी भाई को अगर एम नाइन हो गया, ट्रिपल वन हो गया, एक सौ छः हो, ये इस पर आपको ये प्लांट मिल रहे हैं। आपने मुझे संपर्क करना है और मेरा नंबर है चौरानवे एक सौ छियासी उनतालीस ज़ीरो दस और आपको ऐसे ही पौधे मिलेंगे जो अगले साल आपके बहुत अच्छे चलेंगे। तो ये एक साल का है, आप देखो कि ये दो साल में ये कैसे पौधे बनेंगे। इसमें हमने जो खादें डाली है वो मैनुअली डालते हैं, ड्रिप यूज़ करते हैं हम पर ज़्यादा सूखे में, पर मैंने तो यहाँ ज़्यादा पानी भी नहीं दिया। इसकी वजह क्या है कि हमारा थोड़ा सा शेडी पोर्शन में, जैसे आपको पौधे को लगता है कि पानी की ज़रूरत है, आप उस हिसाब से ही उनको पानी दें। और इस बार मैं इसमें नोचिंग करके यहाँ से मैं और फैदर निकालूंगा इसमें। और ये देख लो दोस्तों, ये मैंने ढाई फुट पर काटा था, क्योंकि इससे क्या फ़ायदा है कि ये ग्रोथ बहुत ज़्यादा देगा। ये ये देखो आप कितना अच्छा चला है, बहुत ही शानदार। इसे अब इस साल नोचिंग करूंगा और 25 2025 में ये बहुत अच्छा फैदर वाला बनेगा। तो आप लोगों को अगर पौधे चाहिए, कुछ भी चाहिए, पौधे हैं, ये हुक है, रूट स्टॉक है, इम्पोर्टेड प्लांट, अगर आपको इम्पोर्टेड प्लांट भी चाहिए तो वो भी मिल रहा है। हमने जो प्लांट लगाए हुए हैं इसमें 500 प्लांट लगाए हुए हैं। मैं आपको बताता हूँ, ये इसमें हमने काम किया हुआ है और ये बहुत अच्छा चला हुआ है, बहुत ही बढ़िया। बल्कि ये बिल्कुल जंगल के नज़दीक है और इसी साइड हमारा सीडलिंग का, इस साइड हमारा एक सीडलिंग का बगीचा भी है इसी में। तो ये यहाँ पर हमने यहाँ पुराने पहले पेड़ लगाए हुए थे, बाद में उनको हमने उखाड़ दिया। उखाड़ने के बाद हमने ये इसको हमने जेसीबी डाल करके इसको नए से हमने शुरू कर दिया। आप लोगों को अगर कुछ भी चाहिए, रूट स्टॉक चाहिए आपको, अगर आपको पौधे चाहिए इम्पोर्टेड, और दोस्तों ये मेरे थ्रू नहीं आएगा, ये इम्पोर्टर का मैं आपको बाकायदा नंबर दूंगा, आपने इम्पोर्टर से बात करनी है। डायरेक्ट आपको जो भी माल आएगा वो इटली से आएगा। उसकी नर्सरी का मैं आपको पूरा वो दे दूंगा, आपको व्हाट्सएप, मुझे व्हाट्सएप करना है और मैं ये आपको व्हाट्सएप में आपको ये सब बता दूंगा। दोस्तों मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।